हेलो दोस्तों, आज हम बात करते हैं, tau faststage के बारे में, fast पिशिकली 7 टाइप्स के होते हैं, याने कि 7 टाइप्स के होते हैं violet, orange, green, yellow, pink, sky blue and black color का, जो violet होता है वो private गाढ़ियों के लिए होता है जो orange color तो Dios, mini, bus and light, commercial vehicles के लिए होता है और green color का होता है जो two axle bus and vehicles के लिए और yellow color का जो होता है और triple axle truck and bus के लिए होता है और pink color का जो होता है और four, five, six axle की bus and truck के लिए होता है और sky blue जो होता है और seven axle के उपर का जितने वेहिकल से उन में होता है सब्जाब जैसे की कोई है जैसे यह सब्लें पर लेते जो कर दता है उसे ही xl होते हैं यह xl है यह adults है जो स्था जितना फोगए उनमें Excel भी बढ़ेंगे तो जितना अच्यल भढ़ेंगा उसके हिसाब से फिर्स्ट हेंज होगा तो इसल का मेंनिंग यह हैं सब्सक्राइब अब हम नेक्सरेश को समझते हैं कि कैसे यह सारे प्रोसेस होता है, सिस्टेम काम करता है, तो ये नेशनल इलेक्ट्रोनिक पूल कलेक्शन के तेहत सारे काम होता है, जो RFID, Radio Frequency Identification Technology के द्वारा ये काम होता है, तो हम इस प्रोसेस को भी एक डियाग्राम के हिसाब से समझेंगे, तो अच्छे समझ पाएंगे, तो हम मैं फिर से एक डियाग्राम बनाता हूँ और उसमें आपको समझाता हूँ, तो आईए, डियाग्राम से समझते हैं, यहाँ पे हमने एक डियाग्राम बना दिया है, तो हम इस डियाग्राम के हिसाब से समझते हैं, समझ लिजी एक टूल प्लाजा है, यहाँ पे एक स्केनर लगा हुआ यहां पर यह गाड़ी है आपका तो आपके गाड़ी के उपर जनरल वाइंशिल्ट पे एक फरस्टिक लगाऊवा होता है इस RFID टेक्नलोजी के द्वारा जो रेडियोफिकेसी वेब्स के द्वारा काम करता है इसके तहत यह स्केन करेगा और इसका सारे डिटेस लेकर एक्व एक्वार बेंग ईसको नथे handsome mippar को देगा पहले हम समझ लेते की कि एक्वार बिंट पलाजा के लिए जो बिंक काम करता है उसे एक्वार बेंग ब्लाजे और एनिटिक है जो फास्टिक सब्साग का समझ लोगी सारी इन्फरमीशन एनिक्वार संदिता तो वेसि information एक्वइर बंक को देगा एक्वइर बंक फिर से क्या गरेगा डेविट एमांट के लिए NETC को रिक्वेस्ट बेज़ेगा और एनेटीस क्या करेगा चिह इस्वइर बंक इस्वइर बंक का मतलब समझें इस बंक के द्वारा आपने फास्टिंग बनाया था research किया था आपको first take तो NETC में पर क्या करेगा आपका freshwater bank को request रह जएगा debit के लिए और यह detect करके information NETC को बेज़ देगा NETC यह information Equire bank को देगा और Equire bank यह information फोटरट करेगा directly tool plaza में और tools plaza में show करेगा कि आपके 300 successful हो चुका है इसके बाद यह जो वेरियर होता है यह गेट होता है और जो यह टनल सक्सेस्टल हो जाएगा तो यह गेट उड़ जाएगा और आप जा सकते हैं इसके बाद 26 February 2021 में यह compulsory कर दिया गया कि फास्टेक चाहिए होगा नहीं तो आपका चार्जस लेगा एक्स्ट्रा आपका फाइन लगेगा और अभी एक फेक्ट है जान लेते हैं कि करीबन हमारे इंडिया में पार डे 80 करूल का रेविन्य होता है फास्टेक से तो फास्टेक चीजे को रिलाइबल बनाता है कि काम जल्दी से जल्द फठाफट से खतम नहीं तो एक टूल प्लाजा में आप दो तीन कंटे लाइन लगना पड़ता है गाड़ी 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 का लाइन लग जाता है तो बैसे के लिए फास्टेक या कर रहा है फास्ट और थेंकियो सो मच को बच्च को